डॉक्टर ऋचा सिंह, विनोद चंद दुबे और जिला अध्यक्ष रविंद्र यादव, ये कई ऐसे नाम हैं जिन्होंने सोशल मीडिया पर कुछ ऐसा लिख दिया जिससे samajwadi party की रातों की नींद उड़ गई और samajwadi party के अध्यक्ष akhilesh yadav पर एक बार फिर सवाल खड़े होने लगे। जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं मृत्युंजय चौहान और आप मेरे साथ देख रहे हैं SPN9news। जो बातें मैंने अभी आपको बताई हैं वो samajwadi party से जुड़ी हुई है और आखिरकार ऐसा देखा जा रहा है कि samajwadi party पहले विधानसभा चुनाव में हारती है, फिर विधान परिषद चुनाव में उसे हार का सामना करना पड़ता है और लगातार जिस तरह से बगावती तेवर उनके नेताओं के नजर आने लगे हैं, samajwadi party की मुश्किल आगे आने वाले समय में कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। जो नाम मैंने अभी इस वक्त लिए थे वो नाम वही हैं जो samajwadi party के नेता हैं या samajwadi party से बहुत लंबे वक्त से जुड़े हुए हैं। ये सभी नेता लगातार अपनी भड़ास निकाल रहे हैं सोशल मीडिया पर और सोशल मीडिया पर उन्होंने जो बातें लिखी हैं वो कहीं ना कहीं samajwadi party के अध्यक्ष akhilesh yadav पर बड़े सवाल खड़े करती हैं, उनकी रणनीति पर बड़े सवाल खड़े करती हैं, उनके पैंतरों पर बड़े सवाल खड़ती हैं और उनके राजनीतिक दांव पेच पर बड़े सवाल खड़े करती हैं। ऐसा देखा जा रहा है कि ये यूजर्स samajwadi party से खफा नजर आते हैं। तमाम यूजर्स ऐसा स-, samajwadi party के समर्थक हैं, यहाँ तक कि जिला अध्यक्ष रविंद्र यादव वो एक बहुत बड़ा नाम है उत्तर samajwadi party को लेकर अगर देखा जाए तो, और जिस तरह से उन्होंने अपनी प्रतिक्रिया सोशल मीडिया पर दी है, कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि samajwadi party में अभी अगर samajwadi party को नहीं संभाला गया तो हालात akhilesh yadav के हाथ से बाहर निकल सकते हैं। देखा जा रहा है कि जिस तरह से आजम खान बगावत करते हैं, उससे पहले शफीकुर रहमान बर्क तीखे बयान देते हैं और उस, उसके पहले देखा गया शिवपाल यादव अपनी samajwadi party से दूरियां बना लेते हैं। लगातार इस तरह का जो घटनाक्रम हो रहा है और अब जब जो लोगों में जो samajwadi party को लेकर गुस्सा है, akhilesh yadav को लेकर गुस्सा है, तमाम जितने भी कार्यकर्ता हैं उनमें akhilesh yadav को लेकर एक थोड़ी सी नाराजगी नजर आ रही है और ये नाराजगी कहीं ना कहीं 2024 के चुनावों से पहले akhilesh yadav को भारी पड़ सकती है। ऐसा देखा जा रहा है कि जिस तरह से akhilesh yadav के लिए मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही है, मुलायम सिंह यादव भी उनकी मदद नहीं कर पा रहे हैं। akhilesh yadav ने कुछ वक्त पहले मुलायम सिंह यादव से एक मुलाकात की थी, लेकिन उस मुलाकात का क्या नतीजा निकला ये जनता के सामने अभी तक नहीं आ पाया है। वहीं शिवपाल यादव को लेकर के उनके पास क्या आगे की रणनीति है, क्या शिवपाल यादव को वापस बुलाया जाएगा या फिर वो जिस तरह से बीजेपी में से हाथ मिलाने का सोच रहे हैं वो वैसे ही बीजेपी से हाथ मिला पाएंगे। तो वहीं आजम खान के मुद्दे पर भी akhilesh yadav ने चुप्पी साध रखी है। आजम खान के मीडिया प्रभारी की तरफ से जो बयान दिया गया था उस पर भी akhilesh yadav की कोई खास प्रतिक्रिया सामने नहीं आई। तो वहीं और किसी और नेता ने भी akhilesh yadav का बचाव करने की कोशिश नहीं की। ऐसा देखा जा रहा है कि akhilesh yadav चारों तरफ से मुश्किलों से घिर चुके हैं और अब उनकी डूबती नैया को आखिर पार कौन लगाएगा, ये सवाल बड़ा खड़ा होता है। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। आप ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए SPN9news। नमस्कार।